आप सभी को मेरा परणाम हर्बल रेमिडी जनेर्चर स्टेजर में आपका स्वागत है साथियों आज हम लेमन ग्रास के बारे में आपको बताएंगे सिंबो पोगॉन फ्लेक्सियोसस ग्रैमिनी फैमिली का ये प्लांट है ग्रीन टी के रूप में आपने जरूर इसको यूज किया होगा या पर सुना होगा दैनिक जीवन में हम लोग ग्रीन टी बना कर इसके पत्रका सेवन करते हैं कि आप जानते है कि इस प्रकार से हमारे लिए गुणकारी हो सकता है और क्या सावधानिया हमें इसके उप्योग करते समय रखनी चाहिए आज इसी के चर्चा करेंग हैं तो डिबंतर का छिए जाते हैं मित्रों गुणों की चर्चा करना आुशक है लेकिन गुणों के साथ साथ हमें साव्धानिया अगर पता हूं तो बहुत अच्छा रहता है विसके पत्रका उपयोग Share बुखार के निराकरण के लिए करते हैं, बुखार को दूर करने के लिए, इसके पत्रों थर्मोजनिक होते हैं, शरीर में उर्जा पैदा करते हैं, और उर्जा पैदा करने के बाद हमें पसीने आते हैं, और परस्प्रेशन के माध्यम से हमारे टॉक्सिंस बोडी से बाहर हो पूरा एक पत्र लेकर इसका काड़ा बनाकर सेवन करेंगे तो पसीने के माद्यूं से टॉक्षिन को बाहर निकालता है लिवर को डेक्षि फाइग करता है यह डाफित का कारLD का मतलब होता है है पेसाब को लाने वाला और मुत्रल इसको मुत्रल भी कहते हैं तो टौक्शिन्स को रिमूव करता है स्कीन के माध्यम से और पेसाब करने के माध्यम से लिबधार और किड़नी दोनों लॉक्सिफिकेशन हो गया फीवर के लिए साथियो मूलत मलेरिया के फीवर के निराकरण के लिए इसका उप्योग में लाया जाता है और उत्राखंड में कैप सेला क्वी में एक गवर्मेंट ऑफ उत्राखंड का संस्थान है सेंटर फोर अरुमेटिक प्लांट्स किसानों को कमर्शल करवाये जा रहा है और उनको करने के लिए प्रमोट भी किया जा रहा है ज्यादा रिसूर्स के आप सकता नहीं होती है इसके प्रोपेगेशन करने के लिए मित्रो इसके नीचे शिलिप्स पाई जाती है और इनी स्लिप्स के माद्यम से जब आप निकालेंगे तो इसका propagation हो जाता है यह छोटी-छोटी आप देख रहे हैं यह slips निकाल लेते हैं और इन्हीं से इसका propagation किया जाता है inflourations की अवस्था में आप इसको देख पा रहे हैं inflourations के मतलब फ्लावरिंग स्टेज है और इनसे जो गिरने वाले बीज है इनसे भी यह हो जाता है ज्यादा इसको सिचाई क्या सकता नहीं पड़ती है और commercial cultivation उत्रखंड के फार्मर्स लार्ज स्केल पेस का कर रहे हैं और इससे essential oil भी extract किया जाता है और उस essential oil का इस्तमाल हम लोग inflammation को दूर करने के लिए कमर का दर्द हो तो वहां पे हम उसको massage कर देते हैं joint pain हो उसको दूर करता है सुरिशिस की सम्बंदे समस्चाएं हों fungal disorders हों उनको भी दूर करने का ही कारे करता है मित्रों अगर digestion से सम्बंदे समस्चाएं है अपच की समस्चा है या flatulence की समस्चा है पेट में अफारह हो गया है तो दो से तीन ड्रॉप इसके essential oil की आप लूकवाम वाटर में एक कप लूकवाम वाटर ले लिजे खुनकुना पानी और इसके अंदर दो से तीन ड्रॉप इसके तेल की डाल दीजे और इस परकार से यह aromatic water का कारे करेगा पेट के digestion को अच्छा करेगा और गैस अगर बन रही हो तो उससे भी हमें निराकरण करते हुए हमें निजात दिलाता है गैस की समस्चा को दूर करता है साथ यह इमीनागोग भी होता है इमीनागोग का मतलब है यह female hormones को हमारे hormones को regulate करने वाला होता है इसका अगर ज्यादा मात्रा में आप 7 कर रहे हैं तो definitely हमारे hormones को regulate करता है मेंस्ट्वल फ्लो को यह बढ़ा देता है इसका आप ध्यान रखिए साथियो इसके अंदर पाए जाने वाले मेंसिस के समय सिंबो पोगान की जो ग्रीन टी आप पीते हैं उसका सेवन ना करें उस दोरान अगर आप इसका सेवन करते हैं तो मैंस्ट्वल फ्लो होता है और आपको समस्षा भी हो सकती है आपका अनिमिक आप हो सकते हैं इसका आपको ध्यान पड़ेगा साथियों इसके अलावा एक सावधानी और हमें रखने पड़ेगी क्योंकि इसके अंदर विटमिन ए विटमिन भी जिंक सेलेनियम इत्यादी कि कमर्शली हम लोग बीटा आयोनीन इस एक्स्रेक्ट आउट की जाती है और बीटा आयोनीञ से विट्मिन एक इसीरफ तयार की धार्ना होती है कि प्लांट्स बहुत ज्यादा सेफ होते हैं आप इनको ले शकते हैं अपनी मरदी से कम या ज्यादा ऐसा नहीं है प्लांट्स के भी side effect होते हैं तो प्लांट्स को भी लेने का एक तरीका होता है रिशनली आप इसको योग में लाइए तो ये आपको फायदा करेंगे अन्य था ये भी नुक्सान कर सकते हैं आपके स्वास्ते के लिए जैसे कि मैंने आपका एक एक एक्जामपल लिया है तो ब feedback innovation के माध्यम से आपकी आँखों की रोशनी को प्रभावित करेगा आपकी जो वीजन है वो कम हो जाएगा आपको की रोशनी आपकी कम हो जाएगी मित्रो लेमन ग्रास टी की चर्चा कर रहे हैं हम लोग तो लेमन ग्रास टी अगर आप पी रहे हैं और ज्यादा मात्रा में अगर आप इसको ले रहे हैं तो दो सावधानी आपको रखने पड़ेंगे एक तो यह मात्रा में में स्ट्रोल फिलो को बढ़ा देता है और दूसरा अगर ज्यादा मात्रा में आप सेवन कर रहे हैं तो आपके वीजन को आपके आँखों की रोशनी को ये परभावित सावधानी के साथ आप इसका सेवन कीजिए एंटी ऑक्सिदेंट और पोलिफेनोलिक कंपाउंड इसके अंदर पाय जाते हैं आपकी स्किन के के लिए उप्योगी है डायरिया डिसंट्री के समस्या हो इसके लिए बहुत अच्छा कारे करते हैं वोमेटिंग के समस्या हो व आप इसके दो पत्र लेकर इसका डिकोक्षिन बना कर सेवन कीजिए आप दिखेंगे कि चमतकारी तरीके से वोमेटिंग भी रूख जाती है डायरिया डिसंट्री की समस्या वह भी दूर हो जाती है ओबीसिटी की समस्या को भी दूर करता है पसीनिके माध्यम से हमारी टॉ धन्यवाद परिणाम नमस्कार कल फी मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद बैल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नित्य प्रतियाने वाले प्लांट का नोटिफिक्शन प्राप्त होता रहे परिणाम नमस्कार